मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज गुरु अर्जुन देव जी का एक शब्द लेने जा रहे हैं। गुरु अर्जुन देव जी गुरु सिखी परंपरा के पांचवें पातशाह हैं। बड़ा प्यारा अंदाज है कहने का। अन्य संतों की वाणियों में तुम पाओगे कि करीब करीब पद या शब्द के अंत में कुछ बीजक देते हैं, कुछ रहस्य खोलते हैं। लेकिन गुरु अर्जुन देव जी इतने करुणावान हैं कि हर शब्द शब्द में, हर पंक्ति पंक्ति में कुछ न कुछ तुम्हें रहस्य खोलते हुए नजर आते हैं। सुनो, अमृत वाणी हर हर तेरी, एक एक शब्द में एक एक बीजक है। यह जो परम संगीत है, यह जो ओंकार का संगीत चल रहा है पूरे अस्तित्व में, जो तुम्हारे भीतर तुम्हारे बाहर सर्वत्र गूंज रहा है, यह अमृत वाणी है। बाकी सब वाणी आहत वाणी है, शुरू होती है समाप्त हो जाती है। लेकिन परम संगीत, जो परम ध्वनि, जो परम वाणी, जो प्रभु की गूंज चल रही है, वह सदा है। शुरू में भी वही, अंत में भी वही, उसका अस्तित्व सदा है। और उसको अगर सुन लो तो तुम्हारा भी अमृत तत्व में प्रवेश हो जाता है। तुम भी उस अमृत से लबालब भर जाते हो, तुम्हारी चेतना उस अमृत से भर जाती है। कहते हैं अमृत वाणी हर हर तेरी, हे गोविंद, हे हरि, तेरी वाणी को सुनना मेरे भीतर अमृत भर दे रहा है। जिस धुन को सुनकर मस्ती में गुरु नानक ने जपजी गाया, कोई भी संत हुआ, याद रखना। मैं पहले आश्चर्यचकित होता था कि ओशो कैसे पहचान लेते हैं कि कौन परम ज्ञानी संत हैं। इतना बड़ा फासला है दादू और ओशो के बीच, रज्जब ओशो के बीच, नानक ओशो के बीच, कैसे पहचान लेते हैं। मगर आज मैं देखता हूं, अगर तुम भी उस अमृत तत्व को जान लो, तुम भी उस ओंकार को जान लो, तो पहचानना बड़ा आसान हो जाता है। सीधी सी कसौटी है। जिसने उस अमृत वाणी को जाना, जो भी उस अमृत वाणी के साथ एकाकार हो गया, वही तो संत है। अमृत वाणी हर हर तेरी। सुनो, जिस धुन को सुनकर मस्ती में गुरु नानक ने जपजी गाया, भगवान कृष्ण ने गीता कह अर्जुन का साहस लौट आया, वह राग अहर्निश बजता है। वो सदा वो राग बज रहा है, वह राग अहर्निश बजता है, वह राग अहर्निश सुनो जरा, बाकी सब है कूड़ा कचरा। अथ योगम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। बस एक ही राग सुनने लायक है, उस अमृत वाणी को सुनो।
रविंद्रनाथ ठाकुर एक बड़ी प्यारी बात कहते हैं, कहते हैं ओदेर कथा धंधा लागे। ये पंडित पुरोहितों की जो कथाएं हैं ये तो बिल्कुल धंधा लगती हैं, ये व्यापार लगता है, ये बिजनेस लगता है। ओदेर कथा धंधा लागे, तोमार कथा आमी बुझी। हे गोविंद, तुम्हारी कथा तो मुझे साफ समझ में आती है। तोमार कथा आमी बुझी, तोमार आकाश तोमार बताश, यही तो सबई सोझा सोझी। ये तुम्हारा आकाश, ये तुम्हारी हवाएं, ये तो बड़ी सीधी और साफ बातें कह रही हैं। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, सुन सुन होए परम गति मेरी, सुन सुन होए परम गति मेरी। जब तुम्हारे संगीत को सुनता हूं तो परम गति हो जाती है। परम गति का क्या अर्थ है? जहां सारी गति समाप्त हो जाती है, जैसे एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ऐसे ही एब्सोल्यूट मूवमेंट, जहां सब कुछ थम जाता है, कोई गति नहीं रह जाती। याद रखना, जब तुम साक्षी होते हो तब नाउ एंड हियर में आ जाते हो, एक ठहराव आ जाता है, एक स्थिरता आ जाती है। सामान्यतः जब तुम विचार में जीते हो, और विचार का संबंध भूत या भविष्य से होता है, जब भी तुम विचार करते हो या तो भूतकाल में जीते हो या भविष्य काल में जीते हो। ये सामान्यतः जागृत अवस्था में हमारी स्थिति है। अतीत या भविष्य में हम विचरण करते रहते हैं, लेकिन जब तुम साक्षी होते हो, जब तुम ध्यान में होते हो, तो तुम वर्तमान में होते हो और तुम यहीं होते हो। ओशो बार बार इशारा करते हैं तुम्हें, लिव हियर एंड नाउ, अभी और यहीं जियो। ओशो की इस बात को कुछ सन्यासियों ने ठीक से समझा नहीं, कुछ साधकों ने ठीक से समझा नहीं, कुछ रमन महर्षि से लेकर कुछ ओशो से लेकर उन्होंने एक रास्ता बनाने की कोशिश की है और वे उपदेश दे रहे हैं। खासकर पश्चिम के कुछ सन्यासी ऐसे हैं जो ओशो के पुराने सन्यासी हैं, कुछ रमन महर्षि से भी प्रभावित होकर हियर एंड नाउ, वे कहते हैं हियर एंड नाउ रहो, अभी और यहीं रहो। अभी और यहीं सीधे नहीं रहा जा सकता। अगर सीधे अभी और यहीं रहा जा सकता तो ओशो ने ध्यान की एक विधि दी होती, अभी और यहीं। नहीं, अभी और यहीं तो परिणाम है साक्षी का। जब कंप को देखते हो अपने, जैसे सांस कंप है चेतना का, विचार कंप है, तुम्हारा भाव क्रोध है वह भी कंप है, शरीर का मूवमेंट होता है वह कंप है। जब कंप को देखते हो अपने, तब तुम नाउ में आ जाते हो, नाउ में आते हो, अभी में आते हो। लेकिन जब अपने अकंप को देखते हो, चेतना का वह हिस्सा देखते हो जो अकंपित है, जब उसको देखना शुरू करते हो तो हियर में आ जाते हो। और इस तरह जब पूर्ण समग्र रूप से जब साक्षी होते हो, जब कंप अकंप दोनों को एक साथ देखते हो, तब अभी और यहीं में आ जाते हो। तो साक्षी का परिणाम है नाउ एंड हियर.
अभी और यहीं, मगर यह वर्तमान में तुम होते हो। याद रखना, ध्यान में तुम वर्तमान में होते हो, साक्षी में तुम वर्तमान में होते हो, लेकिन गुरु अर्जुन देव जी इसके बाद का सूत्र दे रहे हैं। फिर जब शाश्वत से जुड़ते हो, जब समाधि में जाते हो, जब सुमिरन में जीते हो, जब गोविंद की वाणी को लगातार सुनना शुरू कर देते हो, तब तुम शाश्वत में प्रवेश कर जाते हो। तो पहला चरण है ध्यान में आ जाओ, पहला चरण है वर्तमान में आ जाओ, और उसके बाद तुम अगला चरण उठा सकते हो कि उस शाश्वत संगीत को सुनो, उस शाश्वत आलोक को देखो, और फिर तुम शाश्वत में प्रवेश कर जाते हो। उस समय जो तुम्हारी गति होती है वह केवल ठहराव नहीं है, वह परम गति है। वहां तुम स्थिर हो जाते हो और ऐसे ही सुनते सुनते ये जो तुम्हारा आवागमन है इससे भी तुम मुक्त हो जाते हो, निर्वाण घटित हो जाता है। ना आना है न जाना है, हुआ निर्वाण प्यारा है, ऐसे उद्गार तुम्हारे निकलने शुरू हो जाते हैं। सुन सुन होए परम गति मेरी, जलन बुझी शीतल होई मनवा। बड़ी प्यारी बात कहते हैं। अगर उस वाणी को तुम सुनना शुरू करो, अगर उसके सुमिरन में तुम जीना शुरू करो, तो तुम्हारी जलन बुझ जाती है। जलन तीन प्रकार की होती है, ताप, दैहिक, दैविक, भौतिक तापा। राम राज्य का हुई नहीं व्यापा, तुलसीदास जी कहते हैं ना, दैहिक ताप है, भौतिक ताप है, दैविक ताप है, तीनों प्रकार की जलन, अशांति, दुख, संताप तुम्हारा मिट जाता है। क्यों मिट जाता है? क्योंकि ये सारे ताप जब देह के तल पर होते हो तो देह का ताप अनुभव करते हो, मन के तल पर होते हो तो मन का ताप अनुभव करते हो, लेकिन जब उस अंतर गुफा में चले जाते हो, जब उस परम संगीत में तुम्हारा प्रवेश हो जाता है, तुम वहां पहुंच जाते हो जहां कोई भी ताप तुम्हें सताता नहीं। वही राम राज्य है, वो अंतर गुफा राम राज्य है, जहां राम की धुन गूंज रही है, वो राम राज्य है, वहां तुम्हें जाना है। सतगुरु का दर्शन पाए जीव, वहां जाकर क्या होता है? वहां सतगुरु का दर्शन हो जाता है। कौन है सतगुरु? ये ओंकार ही असली सतगुरु है। शंकराचार्य जी बड़ी प्यारी बात कह रहे हैं, कहते हैं, है गुरु वही जो बतला दे, असली सदगुरु बैठा भीतर। बाहर के गुरु का बस इतना ही प्रयोजन है कि तुम्हें बता दे कि असली सदगुरु ओंकार है जो सबके भीतर विद्यमान है। कहते हैं सतगुरु का दर्शन पाए जीव, धीरे धीरे सुनते सुनते बस वहां प्रवेश हो जाता है तुम्हारा, जहां तुम्हारा असली सदगुरु विद्यमान होता है। और जब उसका दर्शन पा लेते हो तो फिर बाहर के सारे सौंदर्य फीके हो जाते हैं। सुख भया दुख दूर पराना, जब भीतर के उस सतगुरु से परिचय हो जाता है तब आनंद का उद्भव होता है, आनंद का अनुभव होता है। और एक बार आनंद का अनुभव हो जाए तब तुम दुख से मुक्त हो जाते हो। सामान्य तुम सोचते हो कि दुख दूर हो जाएगा तब सुख आ जाएगा, दुख विदा हो जाएगा तो आनंद हो जाएगा। ऐसा कभी होता नहीं। ऐसा कभी हुआ कि अंधेरा पहले विदा हो जाएगा फिर प्रकाश आएगा? ऐसा नहीं होता। पहले प्रकाश होता है, पहले प्रकाश आता है, फिर अंधेरा विदा होता है। ऐसे ही पहले आनंद आता है फिर दुख विदा होता है। गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, आनंद भया सुख पाया मिल गुरु गोविंदा। आनंद हुआ और आनंद होते ही सुख मिल गया, क्योंकि सुख जो है वो आनंद सिंधु की तरंग है। कैसे मिला, कैसे आनंद मिला, कैसे सुख हुआ? मिल गुरु गोविंदा। गुरु से मिले और गुरु के द्वारा गोविंद से मिले। सारा अध्यात्म इस एक पंक्ति में आ गया। अध्यात्म की सारी किताबें अगर समुद्र में किसी दिन डुबा दी जाएं या कि डूब जाएं, कि प्रलय आ जाए, और गुरु अर्जुन देव जी की केवल ये पंक्ति बच जाए, आनंद भया सुख पाया मिली गुरु गोविंदा, तो अध्यात्म की इमारत फिर से खड़ी की जा सकती है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, संत रसन हरि नाम बखाना। ये संतों ने बार बार हरि नाम का बखान किया है, हरि नाम का जिक्र किया है, हरि नाम से जुड़ने की पुकार दी है तुम्हें। मौसम का रंग बदलता है, कहीं धूप और कहीं है छाया, बाहर में जब तक मन उलझा तब तक सुख दुख की है माया। यदि चाह रहे आनंद सदा, वो गाफिल रब से ध्यान लगा। ओंकारम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, जल थल नीर भरे सरसु भर, बिरथा कोई न जाए जी। उसकी जल वितरण प्रणाली देखते हो, समुद्र में उसकी टंकी है सबसे नीचे, तुम्हारी टंकी पानी की सबसे ऊपर होती है। कैसे वहां से भाप उड़ाता है, कैसे बादल बनाता है, बिना पाइप के कैसे उन बादलों को भेज देता है कि जा दिल्ली में जा, वहां कुछ प्यासे पौधे हैं, और वहां बरसात कर देता है। वहां से पानी सप्लाई की इतनी सुंदर व्यवस्था वो करता है। उसी की ओर इशारा कर रहे हैं, जल थल नीर भरे सरसू भर, बिरथा कोई न जाए जीव। कोई जीव प्यासा न रह जाए, इसकी व्यवस्था उसने कर रखी है। वर्ण तृण त्रिभुवन कितनो हरिया, करन हार खन भीतर करिया। ये सारे जंगल देखते हो, क्षण भर में बसंत आता है और हरियाली छा जाती है। गुरुमुख नानक तिसे आराधे, मन की आस पुजाए जीव। इसलिए जो गुरुमुख होता है, सदशिष्य होता है, बस उसकी आराधना करता है, क्योंकि एक गोविंद ही तुम्हारे मन की आशा पूरी कर सकता है, और कौन कर सकता है। हरि का सतनाम सुना जिसने, अब और भजन फिर काहे का। लवलीन समाधि में जो हुआ, सब जोग जतन फिर काहे का। कुछ और न कर आराम करो, अब अनहद में विश्राम करो।
ओंकारम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। अनहद में विश्राम करना ही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Alles.